हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम अभी शेक शर्मा है और मैं हूँ आपका उनलाइन ट्वीटर आज मैं आपको बताऊंगा कि हेडर फूटर कमांड का कैसे यूज करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं एक पैराग्राफ लिख लेता हूँ और पैराग्राफ लिखने के बाद मैं यहां पे हैडर फूटर कमांड चलाना चाहता हूँ तो हैडर फूटर का स्वेक्स loaf. डूपै क्लिक करेंगे तो हैडर फूटर को अप्सर्ण आइइगे आप 묹सा एडर ले सकते हैं ऐसा हैडर ले सकते हैं और अभी दो एक सर्च भी कर रहा है, ऐसा header भी ले सकते हैं और ऐसा header भी ले सकते हैं, जैसा header चीज़ उस पर क्लिक करेंगे, डॉक्मेंट टाइटल आजाएगा, डॉक्मेंट टाइटल में आप जो भी लिखना चाहें, और year में जैसे मानने 2016 लिख दिया, तो ऐसा year लिख सकते हैं, प्रोच करेंगे तो यह header था, अगर आप फूटर लिखना है, तो insert पे गए, और फूटर पे क्लिक करा, फूटर के टा पेज नमबर आटोमेंटिक आ रहा है, ऐसी यह अप गए, तो आप पे डॉक्मेंट टाइटल भी लिख देता हूँ, तो इस तरह से यह तो हो गया header, और यह हो गया footer, अब क्या है कि अगर मैं पेज नमबर अलग से भी चाहता हूँ, तो मैं पेज नमबर पे क्लिक करूँ आपका है, आपका हैडर, और यह है footer, और यह है page number, तो इस तरह से आप हैडर, footer और page number का इसके माल कर सकते हैं, तो चलिए यह था आज की जानकारी, मिलते हैं आपसे एक नवी वीडियो को लेकर तब तक के लिए, बाई बाई